हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी बच्चों। और आज का जो हमारा टॉपिक है प्रभावकारी परमाणु संख्या, क्लास 12th chemistry NCERT chapter 9 में महत्वपूर्ण, यहाँ पर यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछ दिया जाता है और दो अंक में क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रभावकारी परमाणु संख्या किसे कहते हैं। देखो एक शब्द में आपको समझाना चाहता हूं, कोई भी उपसहसंयोजी यौगिक है तो उसके केंद्रीय धातु परमाणु का परमाणु क्रमांक कितना है और जो भी लिगेंडों का योग होता है, ठीक है, या उपसहसंयोजी यौगिक बनने में जितने इलेक्ट्रॉन बाहर से वो प्राप्त करता है उन कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या, यानी अपने पास कितने हैं और भैया किसी और ने कितने दे दिए, इन दोनों को जोड़ दें तो प्रभावकारी परमाणु संख्या है। अब यदि किसी से लेने के लिए हमको त्यागना पड़े कि कुछ इलेक्ट्रॉन हमको लॉस करना पड़ रहा है, उसको हम उसमें घटा देंगे। देखो मैं क्या कह रहा हूं कि मेरे पास कितना है, ठीक है, उसकी संख्या और बंध बनाने के बाद कितना किससे लिया हूं, तो कितना कुल इलेक्ट्रॉन हो गए, वही प्रभावकारी परमाणु संख्या है। और यदि बंध बनाते समय हमने इलेक्ट्रॉन किसी को त्याग भी दिया भैया कि लो तुमसे हम लेना चाहते हैं, तो हम किसी को त्याग दिए, तो उनमें से इलेक्ट्रॉन को घटाना पड़ेगा भाई कि भाई साहब हमने कहा कि 8 इलेक्ट्रॉन तुमसे हम ले रहे हैं और हमारे पास 7 इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता है, तो फिलहाल एक और इलेक्ट्रॉन त्याग देते हैं, तो उस स्थिति में हम आपसे 8 इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। ऐसी स्थिति भी तो हो सकती है। हमारे पास कितना है उसकी संख्या और टोटल हमें बाहर से कितना मिला, उन दोनों की संख्या ही प्रभावकारी परमाणु संख्या है। फिलहाल इतना समझो। और यदि भाई हमने किसी को त्याग दिया है तो उनको घटा देंगे, तभी तो पता चले, पता, पता चले हमारे पास 29 इलेक्ट्रॉन है और हमने काउंट कर दिया 29 है, जबकि पहले से ही एक दे दिए भाई, तो कुल तो 28 ही बचे। जैसे 1 पॉजिटिव कर दिए तो कहीं ना कहीं हमने एक इलेक्ट्रॉन किसी को दिया है, 1 पॉजिटिव हो गया तो कहीं ना कहीं हमने इलेक्ट्रॉन दिया है, 2 पॉजिटिव तो 2 इलेक्ट्रॉन घटाओ, 27 ही बचे। ये चीज है बच्चों, समझ रहे हैं ना। तो उपसहसंयोजक यौगिक के केंद्रीय धातु परमाणु या आयन में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, कितना उसके पास इलेक्ट्रॉन है, तथा बंध बनने से प्राप्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या के योग को प्रभावकारी परमाणु संख्या कहते हैं। मतलब भाई साहब हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं और बंध बने तो कुल कितने इलेक्ट्रॉन, इन दोनों की संख्या ही ई एन नंबर कहलाती है। मतलब केंद्रीय धातु परमाणु की संख्या माइनस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आयन बनने से कम हुए इलेक्ट्रॉन, यदि हम किसी से आ, किसी लिगेंड से इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर रहे हैं तो हो सकता है हम इलेक्ट्रॉन किसी को त्याग रहे हो, उसकी संख्या बोल रहा है। और लिगेंडों द्वारा उपसहसंयोजक बंध बनने से प्राप्त हुए इलेक्ट्रॉन, मतलब लिगेंड हमेशा युग्म में इलेक्ट्रॉन देते हैं। जैसे 2 लिगेंड हैं तो भाई दो दूना 4 इलेक्ट्रॉन देगा। बिल्कुल चिंता ना करें, इसको हम जब एग्जाम्पल लिखेंगे तब समझ में आएगा। जैसे बच्चों जैसे हम एक यौगिक ले लेते हैं उपसर्ग सी यू सी एन का होल फोर, ठीक है, और थ्री निगेटिव, ठीक है, में Effective Atomic Number E A N, देखो जरा इसका केंद्रीय धातु परमाणु कितना है, उनतीस है, और चार में तीन घटाओगे एक इलेक्ट्रॉन किसी को त्याग दिया है, वो मैं बताऊंगा कैसे निकलेगा, और आठ इलेक्ट्रॉन बच्चों, चार दूना आठ, आठ इलेक्ट्रॉन युग्म के माध्यम से दे रहा है। क्यों? क्योंकि भाई साहब चार लिगेंड हैं, तो इसकी जो टोटल संख्या निकल कर आएगी बच्चों कितना हो जाएगा, उनतीस, उनतीस में घटा दो अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छत्तीस, ये छत्तीस इसका परमाणु क्रमांक आ गया। चलो कॉपर का उनतीस था, ये हमको पता है, उसके पास इतना था, चार दूना आठ उन्होंने लिगेंड से इलेक्ट्रॉन प्राप्त की। यहां पर दिक्कत इस बात की है कि हम कैसे जानेंगे कि एक किसी को इलेक्ट्रॉन दे रखा है, इसके लिए हमको इसका ऑक्सीकरण संख्या निकालना पड़ेगा। जैसे बच्चों यहां पर कॉपर का एक्स हो जाएगा, एक सी एन का माइनस एक होता है तो चार सी एन है, टोटल में बच्चों इधर माइनस तीन है क्योंकि आयन जो भी है तो माइनस तीन लिखते हैं, यदि आयन नहीं होता तो जीरो लिखते। फिलहाल x minus चार बराबर माइनस तीन, x बराबर कितना हो जाएगा चार माइनस तीन, तो x बराबर फिलहाल बच्चों कितना हो जाएगा प्लस एक, कितना हो जाएगा प्लस वन, ठीक है, x बराबर कितना हो गया प्लस वन। समझ में आ गया? और मैं लेकर चलूंगा, बिल्कुल चिंता ना करें। फिलहाल अभी एक हो गया बच्चों, दूसरा नंबर हम लेके चलते हैं, आपके पास है एफ ई है, ठीक है, सी एन का होल सिक्स है और फिर आपका फोर निगेटिव है, में Effective Atomic Number निकालो। आयरन का कितना होता है बच्चों छब्बीस, ठीक है, चार में छह घटा दो, दो इसका ऑक्सीकरण संख्या निकलेगा और बारह इसको छह लिगेंड है तो बारह इसको इलेक्ट्रॉन प्रदान करते हैं, तो कुल कितना आ जाएगा छब्बीस में दो चौबीस और चौबीस बारह छत्तीस, ये आपका Effective Atomic Number निकल कर आ चुका है। क्या बच्चों Effective Atomic Number, ये दूसरा निकल कर आ गया। तीसरे नंबर में बात करते हैं, लेकिन यहां पे आपको डाउट हो गया और सर दो कहां से आ गया। देखो आयरन का आपका एक्स है, सीएन हमने बताया कि वन निगेटिव होता है और बच्चों छह सीएन है, बराबर में इधर कितना है माइनस चार, तो एक्स माइनस छह बराबर माइनस चार। फिलहाल ये माइनस जाएगा तो उधर प्लस हो जाएगा और प्लस में बच्चों दो घट जाए, मतलब छह में चार घटेगा तो प्लस दो आ जाएगा, सही है ना। तो दो हम घटाएंगे क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन किसी को दिया है तभी ये इतना इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर पा रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो अगला नंबर देखो बच्चों, कोबाल्ट है, एन एच थ्री का होल सिक्स है, छह एमीन है, ठीक है, एन एच थ्री का होल सिक्स है, मतलब छह अणु लिगेंड के रूप में थ्री पॉजिटिव में। अब चलो तो यहां पर देखो कितना हो जाएगा ई ए एन, ई ए एन निकालो तो कोबाल्ट का कितना होता है बच्चों? कोबाल्ट का आयरन कोबाल्ट तो 27 होता है। यहाँ पे इसका ऑक्सीकरण संख्या निकालोगे तो तीन आएगा, मैं आपको बताऊंगा, और 12 इलेक्ट्रॉन युग्म इससे प्राप्त हो रहा है, तो 27 में 3 24 और 12 कितना हो जाएगा बच्चों? टोटल 24 12 36। फिर से इसका ऑक्सीकरण संख्या निकालो, वो भी मैं निकाल कर दिखा दूंगा। कोबाल्ट का एक्स लो भैया, एमीन उदासीन है, बराबर में तीन है, प्लस में है इसलिए तीन ही आएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। इसलिए जितने धनात्मक रूप से ये जो हमारा ऑक्सीकरण संख्या निकलता है ना बच्चों, ये ये बताता है कि कितना इलेक्ट्रॉन त्यागा है। भाई इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर रहा है तो कितना इलेक्ट्रॉन त्याग करके लिगेंड को जोड़ने की क्षमता रख रहा है, वो चीज यहाँ पे बताता है। चलो अगला नंबर देखो, एन आई ये कार्बोनिल है, सी ओ का होल फोर, ये कार्बोनिल है बच्चों, में E A N number, E A N number, nickel, nickel का कितना होता है परमाणु क्रमांक? आयरन कोबाल्ट निकिल 27 से 28 हो जाएगा। इसमें बच्चों सिर्फ और सिर्फ कार्बोनिल उदासीन है तो आठ इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, तो इसको जोड़ दो तो 36 हो गया। कितना सिंपल है। पांचवें नंबर पे चलते हैं, पैलेडियम है, एन एच थ्री का होल सिक्स है और फोर पॉजिटिव है, में ई ए एन नंबर बताओ, एटॉमिक क्या हो जाएगा, Effective Atomic Number कैसे निकालोगे? पैलेडियम का बताओ, पैलेडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? छियालीस होता है। कितना होता है? छियालीस। भैया ये उदासीन है, इसका जब ऑक्सीकरण संख्या निकालोगे तो चार ही आएगा। लिगेंड कितने इलेक्ट्रॉन देंगे? तो बारह इलेक्ट्रॉन, कुल मिलाकर कितना निकल कर आ जाएगा? चौवन, जेनान के बराबर। सही है। इसका ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालोगे? पैलेडियम का एक्स है बच्चों, है ना, ये उदासीन है, बराबर में प्लस चार है, तो प्लस का चार आएगा तो एक्स बराबर प्लस चार, ये ऑक्सीकरण संख्या है। ऑक्सीकरण संख्या ही बताता है भाई साहब इतना इलेक्ट्रॉन इन्होंने दिया है, फलस्वरूप इन्होंने किसी से बंध बनाने की क्षमता प्राप्त की है और इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करने की क्षमता रखता है। फिलहाल यहाँ पे पांच आपने देख लिया, एक दो और देख लो बच्चों। अगले नंबर पे चलते हैं, छठे नंबर पर। मान लो पैलेडियम है, P D C L four, ठीक है, और यहाँ पर टू निगेटिव है, में कितना होगा? तो ई ए एन नंबर निकालना है। पैलेडियम का छियालीस है, चार में दो घटेगा तो दो आएगा ऑक्सीकरण संख्या, इसका डेफिनेट है। चार लिगेंड है तो आठ इलेक्ट्रॉन मिलेगा, कुल मिलाकर के छियालीस में दो घटेगा तो चौवालीस, आठ बावन हो जाएगा बच्चों। कुछ इस प्रकार से ध्यान ये देना है कि भाई साहब इसका ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालेंगे, तो इसका एक्स हो जाएगा चार निगेटिव बराबर माइनस दो, पक्षांतर में प्लस दो आ जाएगा। आखिरी देखो बच्चों, प्लेटिनम है और प्लेटिनम का सी एल सिक्स है, ठीक है, और यहाँ पर भी टू निगेटिव है, में ई ए एन बताओ जरा, प्लेटिनम का कितना होता है? अठहत्तर होता है, ठीक है। और भैया इसका ऑक्सीकरण संख्या छह में दो घटाओगे तो चार आएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। और छह दूना बारह इलेक्ट्रॉन युग्म इसको मतलब बारह इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, छह जोड़ा है, है ना। तो कुल मिलाकर के चार घटाओ तो चौहत्तर और बारह कितना हो जाएगा बच्चों? छियासी। कितना हो जाएगा? छियासी, जो कि रेडान के बराबर है। इस प्रकार से आप Effective Atomic Number, प्रभावी परमाणु संख्या आप निकाल सकते हैं, जिससे आप आसानी से परीक्षा में भी इसे कर सकते हैं। एक आपको होमवर्क देता हूं, एक ही मिनट में आप करना, इसके बाद मैं तो आखिरी बार लगा ही दूंगा। आठवें नंबर पे चलते हैं यदि हम, तो यहाँ पर दे दें यदि प्लेटिनम ही है बच्चों, ठीक है, और एन एच थ्री का होल फोर, फिर टू यहाँ पे पॉजिटिव है, मैं ई ए एन नंबर बताओ। कहो सर इतना कर ही दिए तो दो लाइन तो और है, तो प्लेटिनम का अठहत्तर होता है, ये उदासीन है, ऑक्सीकरण संख्या दो ही आएगा, चार लिगेंड है तो चार जोड़ा इलेक्ट्रॉन मतलब आठ इलेक्ट्रॉन देगा। कुल मिलाकर के कितना आएगा बच्चों? अठहत्तर में दो घटाओ छिहत्तर, और छिहत्तर आठ कितना होता है? चौरासी, ठीक है, करेक्ट भैया। तो कुल मिलाकर के ये समझ गए ना कि कितना उसके पास और कितना कुल मिला। और ध्यान रखो मिलने के लिए कितना त्यागा वो भी चीज मैनेज करना है, लेकिन परिभाषा में यही लिखना है कि उपसहसंयोजक यौगिक में धातु परमाणु आयन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं, साथ में बंध बनाने से प्राप्त कितने इलेक्ट्रॉन हैं, उन दोनों का योग ही Effective Atomic Number कहलाता है, प्रभावी परमाणु संख्या। उम्मीद करता हूं बच्चों कि आज का एक छोटा सा सेशन पसंद आया होगा। पसंद, पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।